अगनी वीर भरती में नया बदलाव किया गया है यह बदलाव है कि अगनी वीर भरती में पहले ओनलाइन परिच्छा होगी क्या है सारा मामला हम लोग देखते हैं तो नई दिल्ली एजेंसी भारतिय सेना ने अगनी वीर भरती परकिरिया में बदलाव कर दिया है अब अगनी वीर भरती के तहत सेना में सामिल होने के इच्छुक उमिद्वारों को पहले ओनलाइन समान परिवेश परिच्छा जिसको स समिद्वारों को सारेरिक रूप से चुस्त दुरुस्त होने मला फिजिकल फिटनेश समन्दी परिच्छन और मेडिकल जान से गुजरना होगा मला पहले ओनलाइन परिच्छा होगा उसके बाद उसका मेडिकल टेस्ट होगा सुत्रों ने बताया है कि भरती के लिए पहली ओनलाइन परिच्छा अपरेल में दोसो अस्थानों पर आयोजित की जा सकती है इस बारे में सेना विभीन माध्यमों से भी लोगों तक जनकारी पहुचा रही है भरती की नई परकिरिया अगली भरती में सामिल होने वाले करीब 40,000 उमिद्वारों पर लागू होगी नई विवस्था को अमल में लाने के पीछे मकसद भरती रैलियों में होने वाली भीड और चैन परकिरिया की लागत को कम करना है भरती रैली में हजारों अभियर थी आते थे इनकी स्क्रीनिंग की जाती थी उससे संसाधनों पर जोड़ पड़ता था मेडिकल स्टाप में भी ज्यादा लोग चाहिए होते हैं रैली में तदिक भीड की वज़ा से कई हासे भी हुए हैं यहाँ पर सौटकट में लिखा हुआ है अधिसूचना फरवरी मध तक मलब इसका जो अधिसूचना लिख लेगा वो फरवरी के बीच फरवरी में मलब मध में लिख लेगा सेना को सुत्रों ने सनिवार को बताया है कि इस संबंद में अधिशूचना फरवरी के मद तक जारी होने की उमीद है अप्रेल में पहली बार ऑनलाइन परिच्छा आयो जित होगी मलब फरवरी में इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा लाश्ट फरवरी तक भी आ सकता है और इसका अप्रेल में ऑनलाइन पर किरिया सुरू हो जागा पहले ऑनलाइन परिच्छा होगा उसके बाद आपका मेडिकल टेस्ट होगा छोटी सी जनकारी थी चैनल पर पहली बार है तो जरूर सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ तब ते लिएक कर दीजिए बाबाई